madhya pradesh की जीवनदायिनी कही जाने वाली मां नर्मदा का हमारे वेद पुराणों में बड़ा ही महत्व बताया गया है। मां नर्मदा के दर्शन करने मात्र से ही लोगों के सारे कष्टों का निवारण हो जाता है। तो कई लोग मां नर्मदा के उद्गम स्थल से लेकर महासागर तक की नर्मदा परिक्रमा भी पैदल कर लोगों को मां नर्मदा के महत्व को बताते हैं। जिला सहकारी बैंक के पूर्व सेवानिवृत्त शाखा प्रबंधक रामलाल मालाकार अपना पारिवारिक गृहस्थी जीवन छोड़ पैदल मां नर्मदा की परिक्रमा कर रहे हैं। बीते महाशिवरात्रि से नर्मदा परिक्रमा कर रहे हैं, जो अब नर्मदा तट स्थित खेड़ी घाट पहुँचे हैं, जहाँ हमारे संवाददाता नीलेश मालाकार ने जाकर उनसे विस्तृत चर्चा कर मां नर्मदा के महत्व को समझा।
madhya pradesh की जीवनदायिनी कही जाने वाली माँ नर्मदा का समस्त वेद पुराणों में अलग अलग महत्व है। हमारे संत महात्मा भी नर्मदा परिक्रमा को एक आध्यात्मिक यात्रा बताते हैं तथा नर्मदा का जितना शब्दों में बखान किया जाए उतना कम है। आज इसी का परिणाम है कि प्रतिदिन सैकड़ों की संख्या में लोग नर्मदा की परिक्रमा करते हैं। यह परिक्रमा लोग अपने अपने अलग अलग साधनों से करते हैं। कोई वाहनों से परिक्रमा करता है तो कोई पैदलों से करता है। ताकि किसी भी संकल्प को लेकर यह परिक्रमा की जा रही है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ में है जो पूर्व में सहकारिता के जनक कहे जाने वाले, सहकारिता के क्षेत्र में जिन्होंने लंबा समय बिताया, पूर्व शाखा प्रबंधक आर एल मालाकार जी, जो बीते शिवरात्रि से लगातार पैदल नर्मदा जी की परिक्रमा कर रहे हैं और बीते चार वर्षों से नर्मदा तट चारुकेश्वर आश्रम पर रुके हुए हैं। बाबा जी, नर्मदा परिक्रमा का क्या महत्व है और किस प्रकार का इसका वर्णन है?
नर्मदे हर। नर्मदा परिक्रमा हिंदू धर्म में इसका काफ़ी महत्व है। हर मनुष्य आत्माएँ इस सांसारिक जीवन में कर्म बंधनों में बंधकर अपना जीवन व्यापन करती है। जीवन व्यापन के दौरान कई प्रकार के पाप कर्म विकर्म होते रहते हैं। इन सब विकर्मों के विनाश के लिए हमारी माँ नर्मदा पुण्यदायिनी पापनाशक माँ कही जाती है। इसके दर्शन मात्र से मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। कहा जाता है कि गंगा जी में स्नान करने से पाप धुलते हैं। जमुना जी और सरस्वती जी में तीन दिन तक लगातार स्नान करने और जलपान करने से पाप नष्ट होते हैं, किंतु नर्मदा माई के केवल आँखों के द्वारा दर्शन करने मात्र से पाप नष्ट हो जाते हैं। इसलिए हिंदू धर्म में इसका काफ़ी महत्व है और हर मनुष्य आत्मा इसके परिक्रमा करती है। कोई पैदल करता है, कोई वाहन के द्वारा करता है, अलग अलग प्रकार से, हर प्रकार से अपने अपने संकल्प लेकर के परिक्रमा करते हैं।
जैसे कि जो जानकारी मिलकर सामने आई है कि कहीं ना कहीं आप भी सहकारिता में शाखा प्रबंधक, पूर्व शाखा प्रबंधक रह चुके हो, वहाँ से सेवानिवृत्त हुए हो और आपके जो बड़े बेटे हैं वो भी गुजरात के अदानी ग्रुप में जुड़े हुए हैं। अच्छा खासा आपका पारिवारिक गृहस्थी जीवन है, लेकिन उसको भी त्याग कर आप जंगलों में घूम रहे हैं, परिक्रमा कर रहे हैं, तो इसकी प्रेरणा कहाँ से मिली?
ये प्रेरणा मुझे मेरे जो बड़े भाई ब्रदर हैं मेरे, वो दो परिक्रमा कर चुके हैं पैदल, भैया भाभी दोनों कर चुके हैं, दो बार की परिक्रमा कर चुके हैं। जब वो मेरे को मिलते थे, वो मेरे को ये सब अनुभव बताते थे, तो एक तो उनसे मेरे को ये प्रेरणा मिली। दूसरी, जब मैं कोऑपरेटिव बैंक में सोसाइटी मैनेजर था, अमला था सोसाइटी में, तो जब मैं वहाँ ड्यूटी पे बैठता था और खिड़की खोलता था तो माई नर्मदा के मेरे को दर्शन होते थे सामने, क्योंकि ऑफिस मेरा जो था वो नर्मदा किनार के ऊपर था। तो जैसा ही मैं जाता था, कुर्सी पे बैठता था और खिड़की खोलता था तो नर्मदा जी के दर्शन होते थे। और वो स्थान ऐसा था जो सियाराम बाबा के नाम से प्रसिद्ध वो स्थान है और वहीं से नर्मदा परिक्रमा मार्ग चल रहा है। तो कई परिक्रमावासी जब वहाँ आते थे तो हम लोग उन लोगों की सेवा करते थे, जलपान करवाते थे, चाय पानी पिलवाते थे, बिस्किट वगैरह देते थे। और मैं उनसे अनुभव लेता था कि ये नर्मदा परिक्रमा करने से क्या फल की प्राप्ति होती है, वो अपने अनुभव सुनाते थे। जब मेरे मन में आज से तीस साल पहले मेरे मन में ये संकल्प आया था कि क्या माई नर्मदा जी मुझे भी बुलाएगी और मैं भी परिक्रमा करूँगा क्या, माई का अगर बुलावा आएगा तो मैं बराबर अपनी नर्मदा परिक्रमा करूँगा। तो वो संकल्प मेरा आज माई ने मेरा ये रिटायरमेंट के बाद में मैं ब्रांच मैनेजर पद से रिटायर हुआ हूँ और मैं एक मार्च से नर्मदा परिक्रमा सतत भ्रमण पे चल रहा हूँ और पैदल ही कर रहा हूँ। और आज मेरा ये संकल्प पूरा हो रहा है। और जो भी मैंने जो परिक्रमा उठाई है इसमें मेरी कोई मनोकामना नहीं है। मैं केवल नर्मदा जी को धन्यवाद करने के लिए, ऊपर वाले को धन्यवाद करने के लिए निकला हूँ कि मेरे जीवन काल के आज मेरी छाछठ साल की उम्र है, छाछठ साल की उम्र में माँ नर्मदा ने मेरी हर मनोकामना पूर्ण की है। अब मेरी कोई भी इच्छा नहीं है, केवल एक ही ये इच्छा थी कि मैं नर्मदा परिक्रमा अंत में मैं करूँ, तो ये नर्मदा परिक्रमा के लिए मैं निकला हुआ हूँ।
मार्च, शिवरात्रि के महापर्व मार्च से आपने आपकी परिक्रमा शुरू करी थी, तो यह परिक्रमा निरंतर चलती जा रही है और बीते चार महीने से आप चारुकेश्वर आश्रम पर रुके हैं, चातुर्मास कर रहे हैं, तो आगामी यह कितने माह की परिक्रमा और बची हुई है?
अभी जैसे मैं ओंकारेश्वर से चला था तो भड़ोच जहाँ नर्मदा जी रत्ना सागर में संगम हुआ है, वो पार करके मैं यहाँ चारुकेश्वर आश्रम तहसील बड़वा में है जो, दगड़ू महाराजा आश्रम के नाम से जो जाना जाता है, मैं यहाँ पे मैं ये निकला हुआ हूँ।
ज्ञान मार्ग को, ज्ञान मार्ग के साथ साथ भक्ति मार्ग और भक्ति मार्ग के बाद में आध्यात्मिक मार्ग, तो आप कहीं ना कहीं आपका पारिवारिक गृहस्थ जीवन छोड़कर एक भक्ति मार्ग और आध्यात्मिक मार्ग में आए हैं, तो समाज के जनों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, मैं गृहस्थ जीवन में था, गृहस्थवासी हूँ, लेकिन गृह मेरा तो ये कहना है कि जो व्यक्ति गृहस्थ जीवन में है तो उसके गृहस्थ जीवन की जैसे एक पिता होने के नाते, एक पति होने के नाते, भाई होने के नाते, जो भी सांसारिक जीवन के जो भी रिश्ते संबंध हैं, उन संबंधों की जो भी अपनी जिम्मेदारियां बनती हैं, जो भी अपने कर्तव्य बनते हैं, उन कर्तव्यों को गृहस्थ में रह करके पूर्ण करके अपनी जिम्मेदारियों का पूर्ण तरह से निर्वहन करने के बाद में नर्मदा परिक्रमा एक बार मनुष्य जीवन में अवश्य करें। मैं सभी भाई लोगों से यही निवेदन करता हूँ और यही प्रार्थना करता हूँ कि माई की एक बार अवश्य नर्मदा परिक्रमा करें।
निरंतर आप परिक्रमा करते हैं तो कई जगह पर कई प्रकार के अन्न क्षेत्र भी संचालित होते हैं, किस प्रकार के वहाँ पे व्यवस्थाएं रहती है?
नर्मदा परिक्रमा वासी को कोई परेशानी नहीं होती। नर्मदा परिक्रमा वासी को तो देखते ही कोई भी आश्रम वाले भगत लोग बुलाते हैं कि बाबा जी आप भोजन पालो, चाय पी लो, नाश्ता कर लो, सोने की बैठने की सब सारी व्यवस्थाएं नर्मदा के किनारे पे ऑटोमेटिक हो रही है और ये सब माई की कृपा है। परिक्रमावासी को किसी भी प्रकार की कोई भी तकलीफ नहीं होती। माई के ऊपर विश्वास होना चाहिए। माई से अगर कभी कोई भी जरा सी भी ये है तो आप माई से प्रार्थना करें, माई आपकी मनोकामना उसी वक्त वो पूर्ण करेगी, आपकी जो भी इच्छा होगी वो पूर्ण करेगी। ये मैंने अनुभव किया है मेरे जीवन में।
त्वदीय पाद पंकजम नमामि देवी नर्मदे। माँ नर्मदा के इसी महत्व को हमारे साथ में आर एल मालाकार जी ने संक्षिप्त में अपनी बातें कही और क्या महत्व है और इनके द्वारा जो परिक्रमा की जा रही है तो किस प्रकार के उन्होंने जितने भी अनुभव है वह हमारे साथ शेयर किए। सनावद से नीलेश मालाकार।
सनावद से नीलेश मालाकार की रिपोर्ट।